हाई फ्रेंज आज के इस वीडियो में हम LED सीक्वेंचल इंडिकेटर बनाएंगे इस इंडिकेटर को आप अपनी बाइसेकल के साथ या अपनी मोटरपाई के साथ लगा सकते हैं तो चलिए अभी इस इंडिकेटर को बनाना शुरू करते हैं अगर आपने मेरे चैनल को अभी नीचे डिस्क्र Republican box में मिल जाएगी अगर आप इस प्रॉजक्ट के बारे में कोई भी बात मुछ से पूछना चाते हैं या आप मुझे कोई सेजेशन देना चाहते हैं तो नीची comment box में मुझे comment करें इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए हमें जिन चीजों की जरूरत है वो है 555 Timer IC, 5C945 Transistors, 2,1 and 4007 Diodes, 3 100μF 50V Capacitors, 6 10K Resistors, 5 1K Resistor, 3 4.7K Resistors, 5 LEDs, VeroBoard, Jumper Wires सबसे पहले हम VeroBoard पे 555 Timer IC को कनेक्ट करेंगे इसके बाद इसकी Pin No.6 को Pin No.2 के साथ कनेक्ट करेंगे फिर इसकी Pin No.4 को Pin No.8 के साथ कनेक्ट करके Positive Supply के साथ लगाएंगे इसके बाद हम VeroBoard पे 4.7K का Resistor कनेक्ट करेंगे और इसकी एक Pin को IC No.7 के साथ और दूसरी Pin को Positive Supply के साथ कनेक्ट करेंगे के बाद हम VeroBoard पे ऐक और 4.7K का Resistor कनेक्ट करेंगे और इसकी एक Pin No.7 के साथ और दूसरी Pin No.7 के साथ कनेक्ट करेंगे इसके बाद हम वेरोबोर्ट पे 100 माइक्रो फेरेट का कपैस्टर कनेक करेंगे और इसकी नेगेटिव पिन को आईसी की पिन नमबर वन के साथ दगाके नेगेटिव सप्लाई के साथ कनेक करेंगे और इसकी पॉजिटिव पिन को आईसी की पिन नमबर टू के साथ कनेक करेंगे इसके बाद हम वेरो बोर्ट पे एक और 100 माइक्रो फेरेट का कपेस्टर कनेक करेंगे और इसकी नेगटिव पिन को नेगटिव सप्लाई के साथ और पॉजिटिव पिन को पॉजिटिव सप्लाई के साथ कनेक कर देंगे इसके बाद हम वेरो बोर्ट पे 5 LED को कनेक्ट करेंगे एंद प्रट बोर्ट पिछ प्रब बोर्ट प्रब गयाओ । प्रेंगे बोर्ट अबाद हम वेरो धम स्वर्ड प्रड़त इसके बाद वेरोबोर पे 5-1K के रिजिस्टर्स कनेक्ट करेंगे और इनकी एक पिन को LED की Positive पिन के साथ कनेक्ट करेंगे और दूसरी पिन को Positive Supply के साथ कनेक्ट करेंगे झाल झाल इसके बाद वेरो बोड पे 5C945 ट्रांजिस्टर को कनेक करेंगे और पहली ट्रांजिस्टर की पिन नंबर 1 के साथ कनेक करेंगे दूसरी ट्रांजिस्टर की पिन नंबर 1 के साथ कनेक करेंगे और तीसी ट्रांजिस्टर की पिन नंबर 1 के साथ कनेक करेंगे और तीसी ट्रां कि पिन नंबर वन के साथ कनेक्ट करेंगे इसके बाद हर ट्रांजिस्टर की पिन नंबर डू को LED की नेगटिव पिन के साथ कनेक्ट करेंगे कि पिन सब्तיה अ कि उल में लुड़ द रॉजीश्टर क्रेंगे इसके डितक प्षड़ummy की शी नंबर प्रॉड़ सփकियों से र üz激 suffering उन्न. झाल झाल इसके बाद वेरो बोर्ट पे 5, 10 के रिजिस्टर को कनेक करेंगे और इनकी एक पिन को हर ट्रांजिस्टर के पिन नमबर 3 के साथ कनेक करेंगे और इनकी दूसरी पिन को आपस में मिला देंगे झाल झाल इसके बाद वेरो बोर्ट पे 100 माइगरो फैरेट का कपेस्टर कनेक करेंगे और इसकी पॉजिटिव पिन को 10 के रिजिस्टर की कॉमन पिन के साथ कनेक करेंगे और नेगटिव पिन को नेगटिव सप्लाई के साथ कनेक करेंगे इसके बाद वेरो बोर्ट पे एक 1N4007 डायोड को कनेक करेंगे और इसके एनोड को 10 के रिजिस्टर की कॉमन पिन के साथ कनेक करेंगे और इसके कैथोर्ट को IC की पिन नमबर 3 के साथ कनेक करेंगे इसके बाद वेरो बोर्ट पे एक 4.7 के का रिजिस्टर कनेक करेंगे और इसकी एक पिन को डायोड के एनोड के साथ और दूसरी पिन को डायोड के कैथोर्ट के साथ कनेक करेंगे इसके बाद वेरो बोड पे एक और 1N4007 डायोट को कनेक्ट करेंगे और इसके एनोड को पहली ट्रांजिस्टर की पिन नमबर 1 के साथ कनेक्ट करेंगे और कैथोड को नेगटिव सप्लाई के साथ कनेक्ट करेंगे और क्ष़ण साथ करेंगे क्या दो гол्स करेंगे येसरी सिर्ण rechtsया समय수가 साथ येरու वहно पुरा कैसे ए हम येवरो ψाल जयरो – कि इनक्ट करेंगे राorthे खेघढ़iable सकार्म्हा appeal इसके साथ ही हमारा सरक्ट कम्प्लीट हो चुका है तो चलिए अब इसे टेस्ट करके देखते हैं करके दूनीट कर्या हुआँ हुआ कर देखते हैं झाल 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 झाल